हलो फ्रेंड्स बाइव अकाउंट दो महिने का चार्ट आज के दिन यह देखिए यहाँ पे ओपन हाई लो क्लोस और चेंज परसंटग और प्रिवियस दे आज के दिन 11 परसंट डाउन रहा यह स्टॉक बारा महिने का चार्ट देखते हैं पहले जानिवारी के जो लेवल्स थे पिछले एक साल पहले के जो लेवल्स वो थे अप्रोक्सिमेट 290 और स्टॉक इतना ज्यादा उपर नहीं गया है यह साल में यह साल में स्टॉक ने बहुत ही ज्यादा विक्नेस दिखाई है फार्मा सेक्टर के कई स्टॉक बड़े तेजी से उपर गए है यह देखिए उस दिन से आज तक सिर्फ 35% उपर है एक बात यह भी है कि यह जो फोल आया है अप्रोक्सिमेट जो हाईस लेवल था वहाँ से वो बड़ा है इसकी वज़ा से यह एक ही फोल की वज़े से जो 11% कहा था उसकी वज़े से यह जो परसंट है वो कम दिखता है पर सही बात है कि 290 के लेवल से निकल कर यह स्टॉक ने 500 के लेवल को छुआ भी नहीं ऐसा लग रहा है देखिए जो हाईस लेवल थे हो है 486 हाई यहाँ पर है तो 290 से 486 यह कोई ज़्यादा बढ़त नहीं है और भी फार्मा सेक्टर्स के स्टॉक्स के मुकाबले अच्छा और अभी यह देखें यह में 20 और यह में 50 लाइन क्या कर रही है यह में 50 के लाइन के लाइन देखिए ब्लू लाइन है वो नीचे है जिगजग पैटन पैटन इतनी क्लियर नहीं है शेर स्टॉक उपर जाता है एक राउंडिंग टॉक बना के नीचे आता है वापर थोड़े समय तक एक कॉंसलिलेशन पैटन में रहता है उपर वापस रहता है वापस नीचे आ जाता है तो यह जो चाल जो है वो एक दमदा श्टॉक की चाल नहीं रही है यह साल में अभी वापस एक दो मेने का चाल लेते हैं यह देखिए डिलिवरी परसंडेज इसका कितना है यहाँ पर जाके देखते हैं तो जुलाई से लेकर आज तक साड़े चार मेनों में प्राइस हाई हुई है 487 और 372.25 लो रही है एवरेज टेट कॉंटिटी 49 लाग शेर्स एवरेज डिलिवरी कॉंटिटी रहती थी साड़े बारा लाग शेर्स तो कल तो साड़े बारा पंदरा वो तो ठीक है 15 लाग शेर्स के डिलिवरी थी लेकिन आज के दिन 7 टाइम्स डिलिवरी हो गई तो यह काफी बड़ा वोल्यूम है एक दिन में अगर हम थोड़े दिन पहले जाके देखे हैं तो 84 लेक शेर्स का वोल्यूम देखिए यहाँ पे था 27 नवेंबर को बाकी हमने देखा नहीं पिछले 2-3 महिनों में 27 नवेंबर को देखिए उस दिन ये ट्रेड़ ये केंडल्स जो है वो ट्रेड़ कॉंटिटी के केंडल्स है आप देखें तो यहाँ पर ट्रेड़ कॉंटिटी आप यहाँ पे देख सकते हैं वो ट्रेड़ कॉंटिटी है वो है 147 लेक्षेर्स उसमें 75 परसंट डिलिवरी वोल्यूम थे देखिए तो ये केंडल छोटा दिख रहा है आज के दिन के मुकाबले आज ट्रेड़ कॉंटिटी ज़्यादा है 284 लेक्षेर्स लेकिन डिलिवरी परसंट है देखिए 29 परसंट है इसलिए ओवरोल डिलिवरी इस कंडल से कम है पर दूसरे कंडल से देखें है तो उससे काफी ज़्यादा है और पिछले 6 मेने के एवरेज से भी 6.5 गुना ज़्यादा डिलिवरी हुई है यानि कि ये जो फॉल आया है वो विथ डिलिवरी आया है विथ वोल्यूम आया है बड़े वोल्यूम के साथ आया है अब ये कहां तक जाएगा थोड़ा लंबा चार्ट देखें तो ये देखिए पिछले पिछली एक जो बोटम बनाई थी वो अप्रोक्सिमेट 373,80 के आसपास थी तो ये जो पिछला सपोर्ट यहां पे लिया था स्टॉक ने वो है 380 के लेवल्स और अभी भाव क्लोज हुआ है आज 393 पर ज्यादा probability मुझे इस बात की लग रही है ये स्टॉक 380 370 के लेवल्स के नीचे जाएगा तैंक यू